हेलो बच्चों, इससे पहले के वीडियो में मैंने optics और टाइप्स ऑफ optics के बारे में बतलाया है, जिसमें मैंने यह बतलाया है कि optics के दो टाइप्स होते हैं, टू टाइप्स होते हैं। एक रे optics जिसको Geometrical optics के रूप में जाना जाता है, और दूसरा वेव optics जिसको फिजिकल optics के रूप में भी जाना जाता है। साथ ही मैंने दोनों का डेफिनेशन भी बताया था और दोनों में क्या-क्या पढ़ना है और किसके आधार पर पढ़ना है यह भी बतलाया था। तो जब मैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा तो पिछले क्लास में जो मैं बताया है उसको ज़रूर से अपने दिमाग में लाइएगा। जैसे मैंने अभी क्या बोला कि Geometrical optics में मैंने आप लोगों को बताया है क्या-क्या पढ़ना है, तो आपके दिमाग में आना चाहिए क्या-क्या पढ़ना है। क्या-क्या पढ़ना है, रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन। चूँकि मैंने कल ही बताया है कि बिना पेन और पेपर, बिना बोर्ड का मैं स्टडी करवाऊंगा, तो मैं जैसे बोलूँगा वैसे सोचना होगा। अब फिर मैंने क्या बोला था, किसके आधार पर है सो पढ़ना है, तो आपके दिमाग में आना चाहिए कि किसके आधार पर रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं Geometrical optics में। किसके आधार पर, रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट। तो आइए आज हम सब Geometrical optics के कुछ basic पॉइंट्स को देख लेते हैं कि आखिर Geometrical optics में जो पढ़ते हैं वह रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट के आधार पर, तो वह कैसे रिलेटेड है कि हम लोग वही चीज़ पढ़ेंगे, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन। आज ये सीखेंगे हम लोग। गौर से अंत तक वीडियो जब आप सुनेंगे तो ज़रूर से आपको पता चल जाएगी कि मैंने क्या बोला है। मैंने क्या बोला है कि आपको आज पता चलेगी कि रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट के आधार पर हम लोग क्यों रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को पढ़ते हैं, कहाँ पर, Geometrical optics में, सो पता चलेगी। तो आइए डेफिनेशन से ही शुरुआत करते हैं। क्या, रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट, प्रकाश का सीधी रेखा में गमन। रेक्टिलिनियर का हिंदी क्या होता है, सीधी रेखा में, प्रोपागेशन का गमन, ऑफ लाइट यानी प्रकाश का सीधी रेखा में गमन। गमन के जगह में संचरण भी बोल सकते हैं आप, गमन के जगह पर चलना भी बोल सकते हैं। मतलब प्रकाश का सीधी रेखा में चलना, प्रकाश का सीधी रेखा में संचरण, प्रकाश का सीधी रेखा में गमन। जैसा मैंने हिंदी बताया, डेफिनेशन उसी प्रकार से लिखा हुआ है। आप गौर से देखिए क्या लिखा हुआ है, the light, light Travels along a straight line path, चलता है, ट्रेवल्स का मतलब आप जानते हैं चलता है, along a straight line path, एक सीधी रेखा पथ पर चलता है, is known as, वही जाना जाता है क्या, रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट, वही ज़्यादा जाना जाता है क्या, प्रकाश का सीधी रेखा में गमन। अब जो सीधी रेखा बना तो वह कहीं पर बनेगा ना, तो वह जहाँ पर बनेगा वह क्या चीज़ है? बिल्कुल आप सही सुने, मैंने क्या बोला कि जो सीधी रेखा बनेगा वह कहीं पर बनेगा ना, यानी वह कोई स्थान होगा ना। अब वह स्थान होगा जहाँ पर वह रेखा बनेगा। जैसे कॉपी में अगर आप एक लाइन खींचिए तो वह कॉपी में उस जगह को घेरा ना, तो जो जगह घेरता हो उसको क्या कहते हैं, उसको सब्सटेंस कहते हैं। आप लोग नीचे क्लास में पढ़े होंगे कि जो स्पेस ऑक्यूपाइड करता है उसे क्या कहते हैं, सब्सटेंस कहते हैं। अब सब्सटेंस का कितना अवस्था होता है ये भी आप जानते हैं। तो हम यहाँ पर क्यों ऐसे बात कर रहे हैं, चूँकि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है, यानी सीधी रेखा कहीं पर वह जगह लेगा ना, तो उस जगह को हम लोग यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो यहाँ लाइट है सो उस रेखा से हो करके जाएगा, इसीलिए यहाँ पर हम लोग उस सब्सटेंस को, पदार्थ को हम लोग मीडियम और ऑप्टिकल मीडियम के रूप में जानते हैं। इसीलिए नेक्स्ट टॉपिक क्या लिखा हुआ है इसमें, मीडियम और ऑप्टिकल मीडियम। ऑप्टिकल मीडियम को ही इन जनरल मीडियम शब्द से हम लोग हमेशा यूज़ करते हैं, इसीलिए इसके बाद हम हमेशा मीडियम ही लिखेंगे, लेकिन आपको वो क्या समझना है कि ऑप्टिकल मीडियम बोल रहे हैं, प्रकाशीय माध्यम। प्रकाशीय माध्यम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम लोग लाइट के बारे में पढ़ रहे हैं, लाइट कैसे चलता है Geometrical optics में, उसके आधार पर पढ़ने जा रहे हैं। तो इसका डेफिनेशन क्या हुआ, अब आपने से सोचिए, वह स्थान जो घेरता है, तो यानी वह पदार्थ जिससे हो करके वह लाइन जाएगा। तो हम लोग यहाँ क्या लिखा है देखिए, the substance, वह पदार्थ, थ्रू विच, जिससे हो करके लाइट प्रोपागेट, जिससे हो करके वह लाइन जाएगा, लाइन मतलब वह लाइट जा रहा है, है ना। तो जिस वह सब्सटेंस जिससे हो करके लाइट प्रोपागेट्स करता है, चलता है, is known as क्या, मीडियम, उसे कहा जाता है मीडियम और ऑप्टिकल मीडियम। इसका मतलब है कि लाइट के प्रोपागेट जिससे होकर लाइट प्रोपागेट करता है, जिससे हो करके जिस सब्सटेंस से उसे मीडियम कहते हैं। इसका मतलब लाइट प्रोपागेट्स किन किन सब्सटेंस से हो करके करता है, यह सोचना चाहिए, तब आपको है सो समझ में आ जाएगी कि नीचे का टॉपिक क्यों ऐसे लिखा गया है, टाइप्स ऑफ मीडियम, मीडियम के प्रकार। लाइट कहाँ से कहाँ चल सकता है, आप अपने से सोचिए कि लाइट किससे हो करके आसानी से चला जाता है, ग्लास से, वाटर से चला जाता है ना, उससे हो करके, तो वह सब्सटेंस जिससे हो करके इजीली लाइट प्रोपागेट करता है, the substance through which light propagates easily is known as, आप टेंथ क्लास में पढ़े होंगे, उसे क्या कहते हैं, ट्रांसपेरेंट मीडियम, उसे कहते हैं पारदर्शी माध्यम, जो आप नीचे क्लास में पढ़े हैं, ट्रांसपेरेंट मीडियम क्या होती है, पारदर्शी माध्यम क्या होती है। इसीलिए मैंने ग्लास शब्द का प्रयोग किया, वाटर शब्द का प्रयोग किया। अब आप लोग समझ गए होंगे। अब बोलिएगा सर यहाँ पर उस मीडियम में हम लोग ये समझ गए कि उस मीडियम में प्रकाश सीधी रेखा में जाएगी, यानी ग्लास और वाटर में भी, लेकिन इससे हम लोगों को कहाँ पता चला कि आ, मतलब हम लोग जो पढ़ना स्टार्ट किए हैं वह रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट ही चल रहा है, और साथ में उसमें हम लोग रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे कि रिफ्लेक्शन। तो आप गौर से सोचिए, आपको ज़रूर जवाब मिल जाएगा अभी ही मन में कि जब लाइट ग्लास से हो करके गया, तो आप नीचे क्लास में पढ़े होंगे कि जब लाइट प्रकाश एक माध्यम से दूसरा माध्यम में जाता है, वन मीडियम से अनदर मीडियम में जाता है, तो प्रकाश का यह घटना, प्रकाश लाइट का यह फिनोमिना क्या कहलाता है? गौर से समझिए, लाइट का यह फिनोमिना क्या कहलाता है? रिफ्रैक्शन कहलाता है, अपवर्तन कहलाता है। अब आप समझ में आया कि अपवर्तन वहाँ क्यों पढ़ते हैं लाइट वाटर में, ग्लास में, नीचे क्लास में, जल में आप लोग पढ़े होंगे, वाटर में कैसे रिफ्लेक्शन पढ़े हैं। अगर आप लोग को ध्यान होगा तो हिंदी मीडियम के बच्चे पढ़े होंगे वास्तविक गहराई और काल्पनिक गहराई, आभासी गहराई के बीच संबंध किसी वस्तु के इमेज का बनना का। तो वहाँ लाइट कहाँ गया, वाटर के अंदर गया था ना, इसको मैं आगे बताऊंगा। तो ये रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट नहीं हुआ, प्रकाश का अपवर्तन नहीं हुआ। और इसमें क्या, जो रे ऑफ लाइट आप खींचते हैं, जो डायग्राम खींचते हैं, जो फिगर बनाते हैं, क्या उसमें है सो लाइट को टेढ़ा मेढ़ा करते हैं?
वो तो जिस दिशा, एक दिशा से दूसरे दिशा में जाती है, लेकिन फिर सीधे में जाती है दूसरा मीडियम में भी, तो वैसे ना पढ़ते हैं, इसीलिए रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट वहाँ नहीं हुआ। तो थोड़ा सोचिएगा तो ट्वेल्थ क्लास के जैसा इस तरह से आप ट्रांसपेरेंट मीडियम कौन-कौन होता है, जितना दुनिया में ट्रांसपेरेंट मीडियम आप सोच सकते हैं सब में रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे, सब में अपवर्तन पढ़ेंगे, है ना। पारदर्शी माध्यम जितना है उससे होकर के अपवर्तन पढ़ना है, यह दिमाग में लाना होगा आपको। वाटर जैसे वर्षा की बूंदों में भी रिफ्रैक्शन होगी ना। खैर ये आगे मैं आगे और डिटेल्स बताऊंगा। नेक्स्ट ट्रांसलूसेंट मीडियम, जिसका हिंदी क्या होता है? पारभासी माध्यम। पारभासी का मतलब क्या हो गया? माध्यम का मतलब क्या हो गया? मतलब यह हुआ कि the substance, वह पदार्थ थ्रू which, जिससे होकर के लाइट प्रोपागेट्स, इसमें भी लाइट प्रोपागेट्स होता है, संचरण करता है, चलता है, ठीक है, लेकिन कैसे? इजीली नहीं, पार्शियली, मतलब आंशिक रूप से, उसे हम लोग ट्रांसलूसेंट मीडियम कहते हैं। तो जैसे ग्राउंडेड ग्लास, घिसा हुआ कांच में जब लाइट है सो आप उसमें इंसिडेंट करवाइएगा, आपतित करवाइएगा, तो कुछ भाग उसके अंदर जाएगा और कुछ बाहर ही रहेगा। तो जो अंदर गया वह क्या हुआ? एयर से उसके अंदर गया कुछ भाग, तो वो रिफ्रैक्शन हो गया, अपवर्तन हो गया। लेकिन जो एयर से और कुछ एयर में ही कुछ अंश रह गया तो वह रिफ्लेक्शन हुआ। इसीलिए ग्राउंडेड ग्लास में दोनों चीज़ पढ़ेंगे, क्या? रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों। तो टेंथ क्लास में आप क्या केवल इतना डेफिनेशन जान गए, बात खत्म। लेकिन ट्वेल्थ क्लास में मैं कैसे बता रहा हूँ कि हम लोग रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन जो पढ़ते हैं रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट में, वह कहाँ कहाँ पर पढ़ते हैं। तो जितने भी ट्रांसपेरेंट मीडियम है वहाँ पर हम लोग क्या पढ़ते हैं? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट पढ़ते हैं। जितने भी ट्रांसलूसेंट मीडियम है उसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं? रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों पढ़ते हैं। अब तीसरा, जिसको आप सोच रहे होंगे कि हाँ हाँ अब समझ में आ गया कि ओपेक मीडियम का मतलब अपारदर्शी हुआ, तो वह माध्यम जिससे होकर के लाइट पास नहीं कर सकता है, the medium through which, वह मीडियम जिससे होकर के light can not propagate, light है सो प्रोपागेट नहीं कर सकता, लाइट है सो पास नहीं हो सकता है, is called opaque medium, उसे कहा जाता है क्या? ओपेक मीडियम, अपारदर्शी माध्यम। तो अब आप अपने से सोचिए कि अपारदर्शी माध्यम के कौन-कौन से एग्जाम्पल हो सकते हैं जिससे लाइट जा ही नहीं सकता है।
तो आपका घर में वाल है, दीवार से अगर लाइट टकराएँगे तो लाइट उससे हो करके उसके अंदर जाता है क्या? नहीं ना। तो वह फिर कहाँ जाता है? उस दीवार से टकरा करके जिधर से गया था उसी तरफ है सो लौट जाता है। तो अब अपने से सोचिए, प्रकाश का यह घटना, लाइट का यह फिनोमिना क्या कहलाता है? नीचे क्लास में पढ़े हैं आप, वह क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। आ गया ध्यान में? तो अब आपने से देखिए कि Geometrical optics में हम लोग जो रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं, तो जहाँ पर भी बत, ये तीनों माध्यम में मैंने बताया, तो अगर आपको फिगर याद होगी नीचे क्लास में कि अपवर्तन का चित्र कैसे बनता है, फिर परावर्तन का चित्र कैसे बनता है, तो अब आप समझ जाएँगे कि हमने ऐसा क्यों लिखा कि यह रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट के आधार पर ही हम लोग रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं। समझ गए होंगे। तो इसलिए आज के वीडियो में हम लोगों ने यह सीखा कि Geometrical optics में जो रेक्टिलिनियर प्रोपागेशन ऑफ लाइट के आधार पर जो हम लोग पढ़ते हैं, वह रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन वह कहाँ कहाँ पर पढ़ते हैं, वह किन किन मीडियम में पढ़ते हैं। तो प्रोपागेशन ऑफ लाइट के आधार पर मीडियम को तीन भागों में रखा गया है, यानी लाइट जो संचरण करता है वह तीन आधार पर रखा गया है, ट्रांसपेरेंट मीडियम, ट्रांसल्यूसेंट और ओपेक मीडियम। अब ट्रांसपेरेंट में हम लोग क्या पढ़ते हैं, रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं या फिर रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं, ये सोचिए। ट्रांसल्यूसेंट में मीडियम में हम लोग क्या पढ़ते हैं, रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं कि रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं या दोनों पढ़ते हैं, सोचिए एक बार फिर से। ओपेक मीडियम में हम लोग क्या पढ़ते हैं, रिफ्लेक्शन पढ़ते हैं या रिफ्रैक्शन पढ़ते हैं। आशा करते हैं कि मैं आप लोगों को Geometrical optics में जो पढ़ना है वह आगे क्यों हम लोग बढ़ेंगे, आगे हम लोग क्या पढ़ेंगे, आगे हम लोग क्या समझेंगे, यह है सो आप लोगों को अब समझ में आने लगी होगी कि हम लोग आगे क्या पढ़ने वाले हैं, है ना। तो वो पढ़ेंगे, लेकिन केवल एक टॉपिक को कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट को सम, समझने के बाद। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट पढ़ लेंगे, उसके बाद हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को स्टार्ट करेंगे। आज के वीडियो के लिए इतना ही। आप लोग जो मैंने बोला उसको एक बार फिर से सोचेंगे, और अगर जिन बच्चों को सोचने में दिक्कत हो रही है तो मेरे वीडियो को फिर से दोबारा सुन ले, जिससे आपको फिर से सोचने की आदत हो, है ना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट के साथ। अभी के लिए thank you.